नमश्काल साथियों, तब पेन डाउन में आपका सौड़त है, मैं हूँ आपका दोस्त प्यूस्त पाथी साथियों आज हम बात करेंगे राम मंदिर और उससे जुड़े अर्थतन्तर की क्या राम मंदिर आने वाले समय में अर्थ व्यूस्था का एक नया पेंदर बनके उबरेगा, ये इस वक्त चल्चा का एक बड़ा विश्य है, आगे हम इसी पर चल्चा करेंगे और इसके तमाम पहरूँओं पर नजड़ा देंगे आयोध्या में नव गर्मित राम मंदिर में 22 जन्वरी को राम लेला की प्राथ पतिष्ठा के बाद से ही दर्शनाल्थियों की भारी भीवड उमड़ गई है, हाना कि 22 जन्वरी के काफी पहरे से ही शद्धानुओं की भीवड आयोध्या पहुशना शुरू हो गई थी 22 जन्वरी को प्रधान मंदिर में राम मंदिर के गर्द रह में राम लेला की प्राथ पतिष्ठा की इस अफसर पर देश दुनिया के बड़े बड़े लोग अयोध्या मंदिर किये गए थे जिन में सादूसंग, राजनेता, और द्योगपती, खेल और फिल्म जगश से जो सपरिवारे उध्या पहुचे मुके शम्बानी ने अपने परिवार की तरफ से मंदिर में दो करों 51 लाथ पैदान दिये, मंदिर की दान पेटी पहले दिन से ही भलने लगी है, त्राण पतिष्ठा के अग्मे दिन से आम लुगों के लिए मंदिर के कपार खोल दिये गए, पहले ही दिन पास लाग लोगों ने भारी धक्का मुकी के बीच राम लिला के दर्शन किये, जो भी व्यक्ति मंदिर जाता है, भगवान के सामने शंधा स्वरूप अपनी सामक्त है नुसान कुछ न कुछ चड़हावा भी अर्पित करता है, भले ही वो एक उपी अर्पित करें या एक लाग जब से प्राठ पतिष्ठा हुई है तब से लगातार हर दिन लाखों की संख्या में शद्धाल राम मंदिर के दर्शन करने पहुंच रहे हैं, गरतन दिवस के दिन भी करीद साथिक तीन लाख लोगों ने राम मंदिर के दर्शन किये, मैं चाल दिन में ह लाख से अधिक शद्धाल राम मंदिर के दर्शन कर चुके हैं, वहीं राम मंदिर ट्रस्ट में जानकारी दी है कि 22 जनवरी को कैस काउंटर पर 6 लाख रुपय दान में आए और चेक इवं ड्राफ्ट आदी से 3 करौन रुपय मिलें, 13 जनवरी को 7 लाख रुपय नगद आ मंदिर, मुंबई के सिद्धिवनायक मंदिर और वेश्रो देरी मंदिर को चढ़ावे की द्विष्ट से सबसे अमीर मंदिरों की शेणी में रखा जाता है, लेकिन जिस तरह से अयोध्या में नाम मंदिर पर शद्धाल पहुंच रहे हैं, उससे कुस दिनों में ही ये मंद सबसे अमीर मंदिरों में शामिर हो सकता है, जो रोग मंदिल दर्शन के लिए आएंगे, वे यातायाद के किसी ना किसी साधन दोप्योग करेंगे, जिस पर वो टिकट या पेट्रोल डीजल के रूप में राशिवेय करेंगे, आयोध्या आने के बाद वे किसी ना किसी गे से जन होगा, आसपास के जिलों का भी विकास होगा, जो रोग आयोध्या जाएंगे, उनमें से बहुत लोग उत्तर वदेश के अन्य धार्मे के स्खलों और परेटन केंद्रों को देखने भी जाएंगे, ये सारी गतिविदियां अल्थ मेंस्था को बढ़ाने में सही उप सकते हैं कि आयोध्या अल्थ के एक नए केंद्र के रूप में भी इस्थापित होगा, तो साथियों हमने इस रिपोर्ट में देखा कि किस तरह से राम मंदिर आने वाले समय में अल्थ का एक नए केंद्र मंदर उगदेगा, साथियों आपसे बुजारिश हैं कि आप हमारे चैनल को लाइक वा सबस्क्राइब जरूर गरें और किसी तरह से अपना सपोर्ट हमें देते रहें, हर नवाद